हाय गाइस, सब बच्चों को प्यार भरा नमस्कार। कैसे हैं आप सब? मैं CA Rahul Garg स्वागत करता हूं आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पर और आज की इस वीडियो में। अगर आप हमारे इस वीडियो तक पहुंच चुके हैं तो भाई सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, बजा दीजिए घंटा, और साथ ही साथ वीडियो को भी कर दीजिए लाइक। 21 डेज चैलेंज हमारा चल रहा है, जिसके अंतर्गत 17 सेशंस ऑफ कॉस्ट हम कर चुके हैं और अपने लक्ष्य की ओर जो है धीरे-धीरे आगे बढ़ते जा रहे हैं। आज बारी है हमारे सेशन नंबर 18 की। मार्जिनल कॉस्टिंग चैप्टर तक हमारी बातचीत हो चुकी है, सिर्फ 3 चैप्टर हमारे रहते हैं, reconciliation, integral non integral and the service costing. तो ये 3 चैप्टर की बातचीत जो है हमें कुल मिलाकर करनी है, जिसमें से आज हम रिकंसिलिएशन की बात करने वाले हैं। 21 डेज चैलेंज हमारा तीनों ही सब्जेक्ट के लिए चल रहा है, advance account, cost and FMSM। तो बाकी दोनों सब्जेक्ट्स के लिए भी उम्मीद करता हूँ आप मेरे साथ बने हुए और हमारे यूट्यूब चैनल पर वो सेशंस देखते रहते हैं जो आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी लाभदायक साबित होंगे। तो आज का सेशन करते हैं पुत्र शुरुआत बिना और वेस्ट किए टाइम। ये लीजिए जी, तो टीआरजी यानी कि मैं 21 डेज चैलेंज हमारा चलता हुआ कॉस्ट डे नंबर 18 है आज, जिसमें reconciliation of cost and financial account की बात करनी है। जैसे ही रिकंसिलिएशन चैप्टर की बात पर आते हैं तो सवाल उठते हैं रिकंसिलिएशन करनी क्यों है। रिकंसिलिएशन समझने से पहले, मतलब ये किया क्यों जाता है, उससे पहले we must have the knowledge कि यार कॉस्टिंग में ना बुक्स मेंटेन करने के दो तरीके हैं, integral and non integral. Integral word क्या कहते हैं? इंटीग्रेटेड। इंटेग्रल कहां से बना? इंटीग्रेटेड मतलब कॉस्ट और फाइनेंशियल बुक्स, कॉस्ट और फाइनेंशियल एक ही बुक्स में मेंटेन किए जाते हैं, वहीं से कॉस्टिंग और वहीं से फाइनेंशियल की डिटेल आ जाती है। एंड क्योंकि इंटीग्रेटेड है, there is only one set of profit, तो वहां पर रिकंसिलिएशन की आवश्यकता नहीं पड़ती। लेकिन जब आप बात करते हैं नॉन इंटेग्रल सिस्टम की, वहां पर दोनों की बुक्स अलग-अलग मेंटेन की जाती हैं, कॉस्ट की अलग, अकाउंट्स की अलग, फाइनेंशियल की अलग। तो कॉस्ट का प्रॉफिट अलग आता है, फाइनेंशियल का प्रॉफिट अलग आता है। Now at the end of the year the management is willing to know कि यार दोनों के प्रॉफिट्स में डिफरेंस क्यों आ रहा है और किन कारणों से आ रहा है। तो उसके लिए चैप्टर आता है जी रिकंसिलिएशन की। नॉन इंटेग्रल में जब आप कॉस्ट और फाइनेंशियल के अलग-अलग प्रॉफिट निकालते हैं, अगर हम देखना चाहें कि उनमें किस कारण से और कितने रुपए का डिफरेंस है, तो हम सहारा लेते हैं रिकंसिलिएशन का। रिकंसिलिएशन करने के दो तरीके हैं, या तो स्टेटमेंट फॉर्म में कर लिया जाता है या फिर अकाउंट फॉर्म में कर लिया जाता है। किसी भी तरह से क्वेश्चन आपको कह सकता है। तो बहुत ही अमेजिंग एक क्वेश्चन मैं मास्टर क्वेश्चन लेकर आया हूं, जिसमें इस चैप्टर के सारे कॉन्सेप्ट जो है हम कवर इजीली कर लेंगे पुत्र। ये लीजिए जी, तो हमारे सामने आ रहा है क्वेश्चन नंबर 1। और हो सकता है आप में से कई सारे बच्चों ने हमारी क्लास ऑलरेडी ली हो, अगर आपने अब तक क्लास नहीं ली है तो आप डेफिनेटली हमारी क्लास ले सकते हैं, या फिर अपने जूनियर्स और फ्रेंड को रिकमेंड पुत्र डेफिनेटली कर सकते हैं। आप निराश नहीं होंगे, आपको सामने वाला दो अच्छे शब्द ही कहकर जाएगा कि भाई तूने बचा लिया, राहुल सर की क्लास रेफर कर दी। हाँ जी, देखते हैं, आइए।
Financial books of a company reveal the following data for the year ending thirty first of March two thousand and twenty three. तो 31 मार्च 2023 को ईयर एंड हुआ, डाटा है उसका। सबसे पहले कहता है जी ओपनिंग स्टॉक है, फिर ड्यूरिंग द ईयर वाली ट्रांजेक्शन्स बताई गई और उसके बाद नीचे क्लोजिंग स्टॉक बताया गया। देख लेते हैं, क्वेश्चन कह रहा है जी ओपनिंग स्टॉक के अंतर्गत एफजी के ओपनिंग स्टॉक है 875 यूनिट्स और डब्ल्यूआईपी का ओपनिंग स्टॉक है। ड्यूरिंग the year material consume हुआ, लेबर हुआ, फैक्ट्री ओवरहेड है, गुडविल रिटर्न ऑफ। अब ये सिर्फ अकाउंट्स में आने वाली चीज है, कॉस्टिंग में नहीं आती। एडमिन ओवरहेड है, डिविडेंड पेड ये भी सिर्फ अकाउंट्स में आता है, बैड डेट सिर्फ अकाउंट्स में आता है, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड है, इंटरेस्ट रिसीव सिर्फ अकाउंट में आता है, रेंट रिसीव सिर्फ अकाउंट्स में आता है, आपका कॉस्टिंग में नहीं आता। कहता है जी सेल्स किए 14,500 यूनिट्स, ये वैल्यू आ गई, ठीक है। क्लोजिंग स्टॉक की बात करें एफजी के हैं 375 यूनिट और वैल्यू बता दी और डब्ल्यूआईपी की भी वैल्यू बता दी। जहां तक कॉस्ट की बात है, ऑब्वियसली कॉस्ट अकाउंटिंग में खर्चों को लिखने का तरीका अलग होता है। तो फैक्ट्री ओवरहेड जो होंगे वो 60% ऑफ डायरेक्ट वेजेस हैं, एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड जो है वो 20% ऑफ फैक्ट्री कॉस्ट है। अगर यूजुअली आपको admin overhead as a percentage of factory cost दे तो आप उसको रिलेटेड टू प्रोडक्शन एक्टिविटी मान सकते हैं। सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड है एट रुपी पर यूनिट सोल्ड, ध्यान रखना ये सिर्फ कौन से यूनिट्स पर आएगा जो सेल वाले यूनिट्स हैं, 14,500 यूनिट्स पर खर्चा आएगा। Opening stock of FG valued at 208 है। जब आप कॉस्ट शीट बनाएंगे तो उसमें 208 रुपए पर ओपनिंग स्टॉक को वैल्यू कर लेना। कहते हैं जी डब्ल्यूआईपी के लिए कंपनी सेम कॉस्ट पर वैल्यू करती है for financial as well as costing, मतलब डब्ल्यूआईपी का ओपनिंग क्लोजिंग सेम रहेगा। एफजी का ओपनिंग बता दिया, क्लोजिंग आपको खुद से निकालना पड़ेगा। ऑप्शन होती है फीफो लगाएं या weighted average. Institute normally FIFO को बेटर मानता है, आप दोनों में से कोई भी लगा दे, नोट लिख कर आना है, मैं फीफो वाला करा दूंगा इस क्वेश्चन में आपको। <clears throat> रिक्वायर्ड क्वेश्चन कहता है जी prepare the statements for the year ending showing the profit as per financial record, profit as per costing record. Profit as per financial के लिए क्या बनाना है, trading and P and L account, और प्रॉफिट एज पर कॉस्टिंग के लिए पुत्र क्या बनाना पड़ेगा, कॉस्ट शीट। और साथ में कहते हैं जी क्या करो, present a statement reconciling the profit of costing with the profit as per financial record. तो आपको दोनों की एक एक करते हुए पहले स्टेटमेंट बनानी है और उसके बाद रिकंसाइल कर लेना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले बनाते हैं जी trading and P and L account, trading and profit and loss account for the year ending thirty first March two thousand and twenty three. Question में जो जो डाटा दिया कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। सबसे पहले ओपनिंग स्टॉक को फिफ्थ जेन डब्ल्यू आई पी दिया था, कॉपी कर लिया। मटेरियल कंज्यूम, डायरेक्ट लेबर, जो भी आपको गिवन डाटा में फिगर्स हैं, factory overhead, goodwill, admin overhead, dividend, bad debt, selling overhead, जितनी भी डेबिट साइड एक्सपेंस की या लॉस की नेचर के आइटम है सबको कर लिया डेबिट। क्रेडिट साइड पर लिख देंगे जी उसने बोला सेल्स किया forty one lakh sixty thousand का, closing stock of FG and W I P given है, इंटरेस्ट और रेंट भी गिवन था। सारी item simple to simple copy paste आपने कर लेनी और यहां से आपके पास आ गया जी नेट प्रॉफिट 67,084 का। प्रॉफिट एज पर फाइनेंशियल निकालना बेहद आसान है। अब चलते हैं, बारी है कॉस्ट की। तो कॉस्ट शीट बना रहे हैं जी for the year ending thirty first March twenty three. Start कहां से करते हैं, मटेरियल कंज्यूम। मटेरियल कंज्यूम और लेबर की वैल्यू जो क्वेश्चन में दी है अकाउंट्स के पर्पस के लिए सेम टू सेम वैल्यू यहां पर लिख ली और आपका टोटल वैल्यू आ गया जी प्राइम कॉस्ट 24,60,000।
फिर बारी आई फैक्ट्री ओवरहेड की। क्वेश्चन ने क्या था, जो फैक्ट्री ओवरहेड है वो वेजेस का सिक्सटी परसेंट है, तो आपकी जो वेजेस है नाइन लाख उसका सिक्सटी परसेंट कर लीजिए, फाइव फोर्टी आ गया। तो ये आ गया जी हमारे पास gross factory cost on FG and WIP तीस लाख। इसके बाद आप डब्ल्यूआईपी के स्टॉक की एडजस्टमेंट कीजिए, ओपनिंग स्टॉक को कर लिया ऐड और क्लोजिंग स्टॉक को कर लिया माइनस, सेम वैल्यू जो क्वेश्चन में गिवन थी, तो आपके पास आ गई जी net factory cost on FG पुत्र twenty nine lakh eighty six thousand six hundred sixty six. अब एडमिन ओवरहेड वो वाले आते हैं यहाँ पर अगर रिलेटेड टू प्रोडक्शन है, क्योंकि क्वेश्चन ने एडमिन ओवरहेड बताया है twenty percent of factory cost है, क्योंकि फैक्ट्री कॉस्ट से रिलेट कर रहे हैं तो हम यही मानते हुए चलेंगे कि ये वाला एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड आपका रिलेटेड टू प्रोडक्शन है। कितना है फैक्ट्री कॉस्ट? ध्यान रहे एक ग्रॉस कॉस्ट होती है एक नेट। आपने कभी भी कोई चीज परसेंटेज ऑफ फैक्ट्री कॉस्ट दी हो तो नेट फैक्ट्री कॉस्ट का परसेंटेज लेना है। तो twenty nine eighty six triple six का ट्वेंटी परसेंट कर लिया तो एडमिन ओवरहेड आ गया जी five ninety seven triple three four double three four and ये कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ गया जी thirty five lakh eighty four thousand. इसके बाद बारी आती है जी ओपनिंग एंड क्लोजिंग स्टॉक की। ओपनिंग स्टॉक ऑफ एफजी के यूनिट्स थे एट सेवेंटी फाइव, क्वेश्चन है का दो सौ आठ पर वैल्यू कर लेना, ठीक है। क्लोजिंग स्टॉक हम किससे कर रहे हैं जी? फीफो मेथड के थ्रू। क्लोजिंग स्टॉक कैसे कर रहे हैं हम? फीफो मेथड के थ्रू कर रहे हैं। फीफो मेथड सिंपली क्या कहता है कि आपकी करंट कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कितनी है, डिवाइड बाय आपने कितने यूनिट प्रोड्यूस करे, मल्टीप्लाई बाय क्लोजिंग स्टॉक के यूनिट। आपके क्लोजिंग स्टॉक के यूनिट थ्री सेवेंटी फाइव है, हमें थ्री सेवेंटी फाइव को मल्टीप्लाई करना है कॉस्ट पर यूनिट के साथ। वो कैसे आएगी? टोटल हमारी कॉस्ट है thirty five lakh eighty four thousand की, मुझे इसको डिवाइड करना है कि कितने यूनिट प्रोड्यूस किए। क्वेश्चन ने क्लियरली नहीं बताए थे तो आप निकाल सकते हैं उसको वर्किंग नोट में इस प्रकार से। फॉर्मूला बड़ा आसान होता है जी, सेल के यूनिट्स, क्लोजिंग स्टॉक यूनिट्स ऐड कर लो और ओपनिंग के यूनिट माइनस कर लो, तो ये आपकी प्रोडक्शन आ गई चौदह हजार, यानी कि हमने करंट पीरियड में चौदह हजार यूनिट प्रोड्यूस करे थे। तो thirty five lakh eighty four thousand को डिवाइड बाय फोर्टीन थाउजेंड कीजिए, पर यूनिट कॉस्ट आ गई, मल्टीप्लाई थ्री सेवेंटी फाइव, ये नाइन्टी सिक्स थाउजेंड आ जाता है। And accordingly your cost of goods sold comes out to thirty six lakh seventy thousand. उसके बाद सिर्फ एक खर्चा ऐड करने रह गया, that is the selling and distribution overhead. Question ने कहा था चौदह हजार पांच सौ यूनिट आपने सेल किए, आठ रुपए की कॉस्ट है तो एक लाख सोलह हजार हो गया जी। Accordingly you get your cost of sales as thirty seven lakh eighty six thousand. Sales का वैल्यू क्वेश्चन में आपको गिवन है कितना, फोर्टी वन लाख सिक्सटी थाउजेंड का, तो बैलेंसिंग फिगर आपके पास आ जाता है जी profit three lakh seventy four thousand rupee. तो हमारे पास profit as per financial record भी आ गया, प्रॉफिट एज पर कॉस्टिंग भी आ गया। अब हमें इन दोनों को करना है रिकंसाइल। तो हम profit as per cost accounting से करते हैं start three lakh seventy four thousand और चेंजेस करते करते हमें प्रॉफिट एज पर फाइनेंशियल निकाल लेना जो कि ट्रेडिंग पीरियड में sixty seven thousand eighty four आया था आपका। जब भी रिकंसिलेशन करेंगे सबसे पहले ऐसी आइटम्स को ले लीजिए जो सिर्फ फाइनेंशियल में कॉस्ट में नहीं है। फाइनेंशियल में कई सारी ऐसी आइटम थी, अगर आपको ये तो क्रेडिट साइड पर था इंटरेस्ट और रेंट, डेबिट साइड पर आपका था गुडविल रिटर्न ऑफ डिविडेंड और बैड डेट। तो ये पांच चीजें ऐसी हैं डेबिट और क्रेडिट की मिलाकर जो सिर्फ फाइनेंशियल में है। अब अगर आपको कॉस्टिंग का प्रॉफिट से हम स्टार्ट कर रहे हैं, कॉस्टिंग का प्रॉफिट फाइनेंशियल से मैच करना है तो आपको कॉस्टिंग में भी ये सभी चीजें लिखनी चाहिए थी। तो हम कह रहे हैं जी इंटरेस्ट और रेंट को कीजिए ऐड नब्बे हजार और छत्तीस हजार, गुडविल, डिविडेंड और bad debt two lakh, one lakh seventy thousand और ट्वेंटी फोर थाउजेंड को माइनस कर दीजिए। ये तो वो वाली आइटम्स होगी जो डायरेक्टली फाइनेंशियल ओनली में थी। अब आती है बात, क्या कोई ऐसी आइटम है जो ओनली कॉस्ट में लिखी है? जी नहीं, ऐसी कोई आइटम नहीं है। तो अब हम उन आइटम की बात करेंगे जो फाइनेंशियल में भी लिखी है, कॉस्ट में भी लिखी है, लेकिन उनका अमाउंट का डिफरेंस है। तो एक एक करते हुए स्टार्ट करते हैं। अगर आप देखेंगे ओपनिंग, ठीक है, हम कहां से स्टार्ट करें, ठीक है, ट्रेडिंग पैनल से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ओपनिंग स्टॉक की बात करूं तो ट्रेडिंग में लिखा था one forty eight seven fifty, जबकि कॉस्टिंग में आपने कितना लिखा है ओपनिंग स्टॉक एफ जी one lakh eighty two thousand. तो आपने कॉस्टिंग में ज्यादा लिखे और ओपनिंग स्टॉक डेबिट की आइटम होती है, ज्यादा लिखने के कारण मेरा कॉस्टिंग का प्रॉफिट कम है, तो मैं इसे बढ़ा लूंगा। हम कहेंगे जी प्लस कर दीजिए, हम कहेंगे प्लस कर दीजिए over valuation of opening stock in cost account, difference निकाल दीजिए, ऐड कर लीजिए। सिंपल सी बात है, खर्चों में अगर आपने कॉस्टिंग में ज्यादा लिखा है तो आपका प्रॉफिट उसका रन कम हो चुका है, वापस से एड बैक कर देंगे। सिमिलरली क्लोजिंग स्टॉक देख लेते हैं साथ साथ। क्लोजिंग स्टॉक ऑफ एफजी आपने लिखा है फाइनेंशियल में एट्टी टू फाइव हंड्रेड, जबकि आपने कॉस्ट में लिखा है नाइन्टी सिक्स थाउजेंड। आपने कॉस्ट में क्लोजिंग स्टॉक ज्यादा लिखा है, क्लोजिंग स्टॉक क्रेडिट की आइटम होती है, आपके ज्यादा लिखने से कॉस्टिंग का प्रॉफिट बढ़ चुका है, तो माइनस कीजिए over valuation of closing stock को माइनस कर रहे हैं, डिफरेंस निकालकर तेरह हजार पांच सौ रुपए। ठीक है, उसके बाद चलते हैं जी आगे। रॉम डब्ल्यू आई पी का अमाउंट सेम है, मटेरियल कंज्यूम दोनों में सेम था। फिर आई लेबर, लेबर भी सेम थी, फैक्ट्री ओवरहेड फाइनेंशियल में लिखा है छह लाख, कॉस्टिंग में लिखा है पुत्र फैक्ट्री ओवरहेड पांच लाख चालीस हजार, कॉस्टिंग में कम लिखा है खर्चा, फाइनेंशियल में ज्यादा है। अगर कॉस्टिंग को मैच करना है तो यहां पर भी तो छह लाख का खर्चा होना चाहिए था, आपने पांच लाख चालीस हजार लिखा है तो साठ हजार और डालना है, तो अंडर रिकवर बोलते हैं। अगर कॉस्टिंग में खर्चा कम लिखा है we call it under recovery, तो डिफरेंस निकालकर साठ हजार हमने माइनस कर दिया। फिर चलते हैं आगे, फैक्ट्री ओवरहेड हो गया, गुडविल हो गया, एडमिन ओवरहेड आपने फाइनेंशियल में लिखा है पांच लाख नब्बे हजार, कॉस्टिंग में बेटा लिखा है ज्यादा five ninety seven double three four, seven thousand three hundred thirty four ज्यादा लिखा है आपने, इसको बोलते हैं ओवर रिकवरी। आपने खर्चा ज्यादा लिखा तो आपका प्रॉफिट कम हो चुका है, आप एड बैक कीजिए, over recovery of admin overhead को एड बैक कर लिया सेवन डबल थ्री फोर। उसके अलावा देखते हैं और क्या आइटम रह गई, एडमिन हो गया, डिविडेंड हम कर चुके, बेड डेट कर चुके, फिर लिखा है जी सेलिंग ओवरहेड, आपने फाइनेंशियल में लिखा है एक लाख बाईस हजार और कॉस्टिंग के अंदर लिखा है एक लाख सोलह हजार, फिर से आपने कॉस्टिंग में कम लिखा है, कम लिखा होने के कारण कॉस्टिंग का प्रॉफिट ज्यादा है तो माइनस कीजिए, छह हजार रुपए का डिफरेंस है इनमें, माइनस कीजिए under recovery of selling and distribution overhead छह हजार रुपए से। उसके अलावा क्रेडिट साइड पर देखते हैं जी, फाइनेंशियल में सेल्स दोनों जगह में सेम है, क्लोजिंग स्टॉक हम कर चुके, डब्ल्यूआईपी का सेम है, इंटरेस्ट डिविडेंड हम कर चुके, इतनी ही आइटम थी। आप जब इसका करेंगे प्लस माइनस करते हुए तो you should be able to get the profit as per financial account, जो कि ट्रेडिंग पीएनएल से मैच कर जाएगा sixty seven thousand eighty four पुत्र। तो इस तरह से रिकंसिलिएशन को आपने टैकल करना है। उम्मीद करता हूं क्वेश्चन पूर्ण तरीके से क्लियर होगा। उसके अलावा मैंने आपको कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन दिए हैं जी, आइए इन प्रश्नों को देखते हैं और जरा आजमाएं। हाँ जी, अरे ये क्या खुल गया, ये क्या खुल गया है?
हम्म, शायद इसमें कहीं क्लिक हो गया होगा। ये, ये मैं बता रहा था कि आपके पास यहाँ पर नीचे लिंक्स दिए गए हैं, आप किसी पर भी क्लिक करेंगे तो रिस्पेक्टिव लिंक आपके पास खुल जाएगा, ठीक है ना। तो आपके पास यूट्यूब का लिंक भी है, आपके पास टेलीग्राम का लिंक भी है, Instagram का लिंक है, भाई सब जगह जुड़ जाओ, बहुत ही मजा आता है बच्चों के साथ जुड़कर जी। ये लीजिए, तो हम आ रहे हैं इस क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 2 कहता है जी which of the following items is included in the cost account. कहते हैं इनमें से बताना कॉस्ट अकाउंटिंग में कौन सी आइटम आती है। पहला notional rent, donation, transfer to general reserve या रेंट रिसीवेबल। ना तो ये आता है, ना ये आता है, ना ये आता है। बच्चे कहते हैं सर हमने तो नोशनल भी नहीं सुना। जिन बच्चों ने मुझसे क्लास नहीं ली हो सकता है आपने ना सुना हो, लेकिन भाई नोशनल रेंट बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है, इंप्लिसिट कॉस्ट। इस क्वेश्चन का आंसर यही है, नोशनल रेंट। नोशनल रेंट का मतलब है मान लो मैंने कहीं पर अपना ऑफिस खोलना है, अब ऑफिस का रेंट है जी 1 लाख रुपए, लेकिन मेरे पास खुद की स्पेस पड़ी तो मैंने वहीं से अपना ऑफिस चालू कर लिया, तो क्या मैं किसी को रेंट दे रहा हूँ? आंसर है नहीं। लेकिन कॉस्ट अकाउंटिंग में ऐसे खर्चों को भी डाला जाता है, उसको बोलते हैं नोशनल रेंट। उसके अलावा एक प्रश्न और है जी, क्वेश्चन पूछता है reconciliation statement is necessary in case of integral system, non integral system, none of the above या एनी ऑफ द अबव। मैंने जब आज का लेक्चर स्टार्ट किया तभी आपको बताया था कौन से केस में चाहिए होता है रिकंसिलिएशन, नॉन इंटेग्रल, क्योंकि नॉन इंटेग्रल ऐसा सिस्टम है जहां पर कॉस्टिंग का प्रॉफिट और फाइनेंशियल का प्रॉफिट बिल्कुल अलग आता है और उसी केस में रिकंसिलिएशन की आवश्यकता आपको पड़ती है, अदरवाइज रिको की आवश्यकता है नहीं, ठीक है ना। जो मैंने आपको क्लास में क्वेश्चन करवाया ना बेटा रिकंसिलिएशन का, एग्जाम में मैक्सिमम टफ इसी लेवल का आता है जिसमें ट्रेडिंग पी एंड एल भी बनाना होता है, कॉस्ट शीट भी बनानी होती है, फिर रिकंसिलिएशन बनाना होता है। अदरवाइज इस चैप्टर का नॉर्मली जो सबसे एग्जाम में पॉपुलर क्वेश्चन है, सबसे आसान टाइप का आता है, उसमें ट्रेडिंग का प्रॉफिट और कॉस्टिंग का प्रॉफिट, मतलब फाइनेंशियल और कॉस्ट का प्रॉफिट दोनों आपको दे देता है और कहता है जी these are the items of difference, इनकी वजह से है, बताओ क्या करें। तो बच-, बड़े इजीली प्लस माइनस करते हुए बच्चा आंसर को अपने मैच कर ही लेता है, तो उसमें दिक्कत नहीं आती। चलिए यानी आज का लेक्चर हमारा होता है खत्म, अगले सेशन में मिलेंगे आपसे जी, बाय बाय।